जी, आप देख रहे हैं चैलेंज न्यूज़ और आज हमारे साथ हैं आम आदमी पार्टी के जिला गाज़ियाबाद के प्रवक्ता और मीडिया प्रभारी। सर, आपसे पहला सवाल है, दिल्ली पानी पानी हो गई, सरकार केजरीवाल की है, कहाँ कमी रह गई जो जनता को नाव से जाना पड़ रहा है?
देखिए, ऐसा है, दिल्ली के अंदर जो एमसीडी के कई बार आगाह किया हमारी पार्टी के मुखिया और हमारे मुख्यमंत्री माननीय अरविंद केजरीवाल जी ने कि बाढ़ कोई नई चीज़ नहीं, हर वर्ष आती है और इसके लिए प्रॉपर एक एक्शन प्लान होता है। बराबर एलजी साहब को चिट्ठियाँ लिखी, बराबर एमसीडी के, क्योंकि मेयर हमारे वहाँ पर नहीं है, एमसीडी के जो तमाम मेयर्स हैं वो भाजपा के हैं, इनको राज्य सरकार ने अपना अंशदान सैलरी का जब दिया, उनको प्रॉपर सैलरी नहीं दी गई, सिर्फ किस लिए कि राज्य सरकार को बदनाम करने के लिए। ना तो इनकी नीतियाँ सही हैं और ना इनकी नीयत सही है। बरसात का पता था पहले से ही, वहाँ पर बहुत बड़ा दिक्कत है वहाँ पे हार्वेस्टिंग का, वहाँ पर तमाम जो है आबादी बढ़ने के बावजूद भी उस तरह की जो जल निकासी के लिए व्यापक प्रबंध नगर निगम के द्वारा नहीं किए गए और ये सरकार पर सिर्फ ठीकरा फोड़ने के लिए कि इसके लिए अरविंद केजरीवाल जिम्मेदार हैं, इसके लिए आम आदमी पार्टी जिम्मेदार है। अरे जो एमसीडी के दायरे में जो काम आते हैं वो तो एमसीडी ही करेगी ना। आप एक प्रॉपर एक्शन प्लान बनाते हैं आप कि भी इससे हम कैसे निजात पाएंगे, किस तरह से इस डिजास्टर से हम इसको मैनेज करेंगे, तो कहीं ना कहीं एमसीडी के प्रबंधन में ये कमी रही और उसके लिए सीधा सीधा जो दायित्व बनता है वो केंद्र सरकार का बनता है। केंद्र सरकार का भी इसमें जो उपेक्षापूर्ण रवैया हमेशा सिर्फ इस वजह से रहता है कि राज्य में वहाँ पर आम आदमी पार्टी की सरकार है।
जी, ठीक रहा, आपने सरकार पर फोड़ दिया, लेकिन एक दूसरा मसला बहुत है, दिल्ली के अंदर आए दिन चाकुओं से मर्डर हो रहा है, कभी कहीं कभी कहीं। पिछले अगर हम पाँच साल की बात करें तो लगभग दो हज़ार दो हज़ार कत्ल हो चुके हैं चाकुओं से। सुरक्षा के नाम पर, महिलाओं के नाम पर आम आदमी पार्टी क्या सुरक्षा देना चाहती है? जब दिल्ली के अंदर ही सुरक्षा नहीं है तो उत्तर प्रदेश की हम कैसे आपसे उम्मीद करें?
देखिए, दिल्ली के अंदर मैं अब कहूँगा, आप फिर कहेंगे कि जी आपने सरकार के ऊपर ठीकरा फोड़ दिया। हर चीज के लिए केवल एक व्यक्ति विशेष को राजनीतिक विद्वेष के तहत एक षड्यंत्र के तरीके से एक झूठ फैलाकर, भ्रम फैलाकर जनता के अंदर, ये कब तक चलेगा? ये नहीं चलने वाला। सब लोग जानते हैं, पढ़े लिखे लोग, कि दिल्ली पुलिस केंद्र सरकार के अधीन है। जो केंद्र का गृह मंत्रालय है वो उसको रिपोर्टिंग होता है, राज्य सरकार को रिपोर्टिंग करा दीजिए आप। जैसे अन्य राज्यों में, उत्तर प्रदेश में है, हरियाणा में है, पंजाब में है, तो तमाम राज्यों में जहां पर भी राज्य के मुख्यमंत्री का नियंत्रण होता है पुलिस फोर्स पर, वहां पर एक लॉ एंड ऑर्डर बनता है। और मैं तो कहता हूं कि अगर ये स्पष्ट नीति से चलें तो पुलिस, ये वही पुलिस है और आज भी वही पुलिस है। और अपराध पर नियंत्रण करने की जो बात है, इसमें जनता की भी सहभागिता होना बहुत जरूरी है। आज सड़क पे कोई स्नैचिंग हो जाए, लोग वीडियो तो बनाने में जुट जाते हैं, क्या उस काम को भी सरकार आगे करेगी? हर नागरिक को अपना कहीं ना कहीं कर्तव्य बोध का एहसास करना होगा। एक नैतिक कर्तव्य समझते हुए कि सड़क पर किसी के साथ अत्याचार हो रहा है, किसी तरह की कोई स्नैचिंग हो रही है, तो उसका वीडियो शॉट ना बनाकर सबसे पहले उसके बचाव में आए। तो कहीं ना कहीं ये जनता को भी जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। और रही बात दिल्ली पुलिस की, दिल्ली पुलिस की रिपोर्टिंग आप मुख्यमंत्री जी को करा दीजिए हमारे, फिर देखिए दिल्ली पुलिस की किस तरह का अनुशासित कार्रवाई होती है और कितने अपराधों का ग्राफ नीचे होता है।
जी, आपसे आखिरी सवाल ये है कि जैसे कि आरोप लगे लगते आ रहे हैं, जनता कहती है कि आम आदमी पार्टी मुस्लिम समुदाय को ज़्यादा सपोर्ट करती है बजाय हिंदू समुदाय के, तो क्या यही रूल उत्तर प्रदेश में लेकर आप विधानसभा चुनाव लड़ने वाले हैं या इस आरोप का आप खंडन करते हैं?
देखिए, ऐसा है, क्या हिंदुस्तान इस मुल्क का नागरिक नहीं? क्या जंगे आज़ादी की लड़ाई में मुसलमान ने भाग नहीं लिया? ये हिंदू मुसलमान कब तक चलेगा? आज ही जा चुके हम इन चीजों से। जाति धर्म, अरे कब तक ये जाति धर्म की राजनीति करोगे? आम आदमी पार्टी इनमें विश्वास नहीं रखती जाति धर्म पर। यहाँ पर विश्वास किया जाता है शिक्षा का, बच्चों को एक सर्वांगीण शिक्षा हो, उनके अच्छे स्कूल हों, एक उनकी मॉडल क्लासें हों, ताकि उनका एक भविष्य का अच्छा का निर्माण हो सके। उनके लिए खेल के संसाधन हो, अच्छे स्टेडियम हो, ताकि वो स्वर्ण लेकर आ सके अन्य देशों से जाकर। ये जाति मजहब में डुबोकर कहीं ना कहीं मुद्दों से भागने की एक बात होती है और आम आदमी पार्टी इस तरह की कुटिल राजनीति में कभी विश्वास नहीं करेगी।
जी, आप एक भी काम बता दीजिए जो आपने हिंदुओं के लिए किया हो। आपने मुसलमानों के लिए कब्रिस्तान दिए, उसके बाद आपने द्वारका में उनके लिए एक बहुत बड़ा हज हाउस बनाने के लिए काम कर रहे हैं, जिसका भी विरोध भी चल रहा है। तो आप बताएं कि आपने हिंदुओं के लिए पिछले पाँच साल में क्या काम किया?
देखिए, फिर वही हिंदू मुसलमान पर बात आ गई, बड़ी विडंबना की बात है। मैं इस पर बता देना चाहता हूं, जो तीर्थ जब मुख्यमंत्री जी हमारे सरकार बनाई उन्होंने, तो मुख्यमंत्री तीर्थ योजना बनाई, तो वो तमाम हाफिजों के लिए बनाई थी क्या? अरे तीर्थ योजना बनाई, उसमें वहाँ की जो ग्रामीण महिलाएं थी, वो खुद हम तीर्थ तीर्थ यात्रियों से उनका स्वागत करने जाते थे, वो खुद कहते थे कि भैया हमारा तो मुख्यमंत्री स्वर्ण कुमार है, हमारे बेटे ने हमको तीर्थ यात्रा नहीं करा पाया, लेकिन हमारा मुख्यमंत्री ऐसा है, उसने स्वर्ण कुमार तीर्थ योजना चलाकर हमको दर्शन करा दिए। बड़ी दूर दूर की यात्राएं जो कभी उन्होंने, जो ग्रामीण एक महिला जो खेत में काम करती है, जिसे नहीं पता कहाँ द्वारका जी है, जिसे नहीं पता कहाँ माता वैष्णो देवी है, उसको खेत का पता होता था, खलियान का पता होता था। लेकिन हमारे जो दिल्ली के मुख्यमंत्री आदरणीय अरविंद केजरीवाल जी ने एक स्वर्ण कुमार तीर्थ यात्रा योजना चलाकर हर उस वंचित को तीर्थ यात्रा कराने का काम किया, जिसका जो उन्होंने कभी सपना भी नहीं देखा। और उसी का एक माँ का आशीर्वाद है, उन तमाम देवीय शक्तियों का आशीर्वाद है कि तमाम षड्यंत्रों के बावजूद, तमाम भ्रामक दुष्प्रचार के बावजूद दिल्ली की जनता ने जनादेश दिया और पुनः तीसरी बार मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी को चुना।
जी, कहा यह जाता है संजय जी और मनीष सिसोदिया जी राम मंदिर की जगह अस्पताल बनाने की कवायद करते थे और पिछले दिनों वो राम मंदिर अयोध्या में जाकर दर्शन करने गए। क्या इसको हम राजनीतिक राजनीतिक फंडा माने या यूपी का चुनाव माने?
देखिए, भगवान है, भगवान श्री राम, आदर्श पुरुषोत्तम श्री राम, पुरुषों में अति उत्तम श्री राम। ये राम शब्द ऐसा है, महात्मा गांधी से लेकर, महात्मा गांधी जी ने भी जब प्राण त्यागे थे तो बोला था हे राम। अब उसमें कहने लगते उस टाइम पर जो तमाम विपक्षी दल थे, नहीं जी राम क्यों बोल दिया? राम भाजपा के द्वारा पेटेंट किए हुए नहीं है, या धार्मिक हमारी जो हिंदू आस्थाएं हैं वो किसी एक राजनीतिक दल द्वारा वो नहीं करा ली गई है, इनको कॉपीराइट करा लिया है कि अन्य दल इनका नाम ही नहीं लगा। ये तो आस्था का विषय है, जिसकी जिसमें आस्था है वो उनको मानेगा। आराध्य देव मनीष सिसोदिया जी के भी हैं, अरविंद केजरीवाल जी के भी हैं, माननीय संजय सिंह जी के भी हैं। हमने जो धार्मिक यात्राओं पर जब सरकार इतनी संजीदगी के साथ काम कर सकती है तो उत्तर प्रदेश के अंदर अगर शुभ कार्य की शुरुआत हो रही है और सरयू तट का जल का आचमन माननीय संजय सिंह और मनीष सिसोदिया करते, करते हैं तो विपक्ष को इसमें मिर्ची क्यों लगती है?